बरसात का मौसम होता है और बारिश हो रही होती है।
शुक्र है बारिश हो रही है, अब दो दिन सुकून से गुजर जाएंगे, गर्मी भी कम होगी।
मामा देखो ना, बारिश हो रही है, मौसम कितना अच्छा हो गया है। इसी खुशी में आज आप हमें गोलगप्पे खिला दें।
ठीक है बच्चों, बारिश रुक जाए फिर मैं आपको ले जाऊंगी।
चिड़िया अपने बच्चों को लेकर गोलगप्पे खाने चली जाती है।
कौवे भैया एक प्लेट गोलगप्पे दे दें।
और फिर थोड़ी देर में वहाँ टिंकू चिड़िया भी आ जाती है।
अरे बुलबुल तुम यहाँ, ये देखो मैंने नया सोने का सेट लिया है।
हाँ टिंकू बहुत प्यारा है।
जब Kauwa Bulbul chidya को गोलगप्पे की प्लेट देने लगता है तो टिंकू फ़ौरन से प्लेट पकड़ लेती है और गोलगप्पे खाने शुरू कर देती है।
कोई बात नहीं कौवे भैया, आप हमारे गोलगप्पे पैक कर दें।
Bulbul chidya गोलगप्पे लेकर घर की तरफ चली जाती है।
मामा कितना टाइम है, जल्दी आ जाए, हमें भूख लगी है।
बस बेटा मैं अभी लेकर आ रही हूँ।
और फिर दोनों बच्चे बहुत मज़े से गोलगप्पे खाते हैं और Bulbul chidya बहुत प्यार से बैठी उनको देख रही होती है। अचानक एक बच्चे के गले में कुछ फंस जाता है
<coughs> मामा मेरे गले में कुछ है।
और फिर बच्चे के गले से एक छोटी सी सोने की अंगूठी निकलती है। Bulbul chidya वो अंगूठी देखकर बहुत हैरान होती है। फिर रात हो जाती है और चिड़िया अपने दोनों बच्चों को सुला देती है।
मुझे तो लगता है ये अंगूठी टिंकू चिड़िया की होगी। ऐसा करती हूँ, इसको बेचकर जो पैसे आएंगे उससे बच्चों की स्कूल की फ़ीस दे दूंगी। मैं इस अंगूठी का जिक्र किसी से नहीं करूँगी।
जैसे ही अगले दिन सुबह होती है तो Bulbul chidya के घर उसकी दोस्त पिंकी चिड़िया आती है।
अरे बुलबुल तुम्हें पता है कल से टिंकू चिड़िया ने जंगल में कितना शोर मचाया हुआ है, उसकी शायद कोई सोने की अंगूठी गुम हो गई है।
अच्छा, मुझे नहीं पता इस बारे में, मैंने नहीं सुना।
पिंकी चिड़िया के जाते ही Bulbul chidya जल्दी से घर से निकलती है ताकि वो सोने की अंगूठी बेच आए। जब वो सोने वाली दुकान पर पहुंचती है तो देखती है टिंकू चिड़िया तो पहले ही वहां बैठी है और वो दरख्त के पीछे खुद छुप जाती है।
कबूतर भैया जो अभी थोड़े दिन पहले मैंने आपसे सोने की अंगूठी खरीदी थी, मेरी वो अंगूठी गुम हो गई है। कोई आपके पास वो अंगूठी बेचने आए तो मुझे ज़रूर बताना।
ठीक है टिंकू चिड़िया, जब कोई अंगूठी बेचने आए तो मैं तुम्हें फ़ोन कर दूंगा।
Bulbul chidya पीछे खड़ी सब बातें सुन रही होती है और वो चुप करके वहां से चली जाती है। घर जाकर Bulbul chidya सोचती है कि मैं चंद पैसों की खातर अपनी इज्जत नहीं गंवा सकती। Bulbul chidya जाती है, जाकर टिंकू चिड़िया के घर के बाहर वो अंगूठी फेंक आती है और घर आकर खाना बनाती है। उसे ऐसे लगता है जैसे कितना बड़ा बोझ उसके ऊपर से उतर गया हो। अगले दिन पिंकी चिड़िया फिर Bulbul chidya के घर आती है।
बुलबुल तुम्हें पता है टिंकू चिड़िया की अंगूठी उसके घर के बाहर से मिल गई है।
चलो छोड़ो इस बात को, आओ मैं चाय बनाती हूँ, हम चाय पीते हैं।